दोस्तों अगर आप अपने चैनल के लिए एक अच्छी सी thumbnail बनाना चाहते हैं तो मैं आज आपको बताऊंगा कि आप अपने चैनल के लिए YouTube thumbnail किस तरीके से बनाएंगे। मैं आपको पूरा सिखाऊंगा भी कि आप किस तरीके से YouTube channel के लिए एक अच्छी सी thumbnail बना सकते हैं। तो आप इस वीडियो को कंप्लीट देखें, मैं आपको पूरी कंप्लीट जानकारी स्टेप बाय स्टेप दूंगा कि आप thumbnail कैसे बनाएंगे और आप इससे बड़ी आसानी से thumbnail बनाना सीख जाएंगे। तो दोस्तों मेरा नाम है कुलदीप, आप देख रहे हैं Tech Bantoo चैनल को। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से नीचे सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बाद में बेल आइकन को भी दबा लें। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों मैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पे आ चुका हूं और मैं यहां पे आपको बताऊंगा कि आप किस तरीके से YouTube thumbnail बनाएंगे, बनाना सीखते हैं। दोस्तों उसके लिए सबसे पहले आपको अपने प्ले स्टोर पे जाना पड़ेगा। यहाँ पे दोस्तों ये जो आइकन प्ले स्टोर का आपको दिखाई दे रहा होगा, सिंपल आपको इसी पे क्लिक करना है। तो मैं यहाँ पे क्लिक कर दिया हूँ। अब इसके बाद आपको आगे का प्रोसेस बताते हैं। यहाँ पे जो आपको सर्च दिखाई दे रहा है, यहाँ पे सर्च करना है पिक्सल लैब। नीचे जो पिक्सल लैब लिख के आ रहा है, मैं आपको ये सर्च करके दिखा देता हूँ। जैसे ही आप इसको सर्च करेंगे दोस्तों, उसके बाद इसका इंटरफेस कुछ इस तरीके से खुल जाएगा। यहाँ पे मैं इसको करने वाला हूँ ओपन। अगर आपके पास ये पिक्सल लैब नहीं है तो इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से इसे बड़ी आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं कर लेता हूँ अपने पिक्सल लैब एप्लीकेशन को ओपन। जब आप पहली बार इसे ओपन करेंगे तो दोस्तों इसका इंटरफेस कुछ इस तरीके से आएगा। यहाँ पे मैं पहले से ओपन कर चुका हूँ, इसलिए मैं इसको कर देता हूँ कट और ये टैक्स भी हटा देता हूँ। यहाँ से मैंने टैक्स भी डिलीट कर दिया। आप दोस्तों ध्यान से देखिए, आपके सामने पहली बार ये पिक्सल लैब इस तरीके से खुल जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले आपको क्या करना है वो आप सीख लीजिए। यहाँ पे दोस्तों नीचे कोने में ऊपर यहाँ कोने में आपको ये तीन डॉट दिखाई देंगी, ये तीन डॉट दिख रही होंगी दोस्तों। इन तीन डॉट पे आपको सबसे पहले क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद इसका इंटरफेस कुछ इस तरीके से आएगा आपके सामने। यहाँ पे आपको इमेज साइज जो दिखाई दे रहा होगा, इमेज साइज, आपको ये इमेज साइज सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे जैसे ही आप इसे सिलेक्ट करेंगे उसके बाद दोस्तों यहाँ पे लिखा हुआ आएगा कस्टम, तो कस्टम पे आपको क्लिक करना है। जब आप कस्टम पे क्लिक करेंगे दोस्तों उसके बाद इसका इंटरफेस कुछ इस तरीके से खुल जाएगा। यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है youtube thumbnail, जो आपको दिखाई दे रहा होगा youtube thumbnail.
आपको इसी पे क्लिक कर देना है। जब आप यहाँ पे क्लिक करेंगे दोस्तों उसके बाद ये इंटरफेस इसका कुछ ऑटोमेटिक ये YouTube की लंबाई और चौड़ाई जितनी भी होती है thumbnail में सिलेक्ट कर लेता है। आपको इसे कर देना है ओके। मैं इसको करने वाला हूँ ओके। यहाँ पे आपको कुछ भी सेट नहीं करना पड़ता, ऑटोमेटिक हो जाता है। यहाँ पे ये इस तरीके से हो जाएगा। यहाँ पे दोस्तों अब आपको क्या करना है, अब दोस्तों इसका ये कलर जो है वो आप चेंज कर सकते हैं। कैसे करेंगे वो आप देख लीजिए। यहाँ कोने में नीचे में आपको ये ऑप्शन मिलेगा एक, यहाँ पे आपको करना है क्लिक। इस ऑप्शन पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो दोस्तों इसका इंटरफेस कुछ इस तरीके से खुल जाएगा। ये जो आपके सामने खुल गया है। और दोस्तों यहाँ पे ये ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा होगा कलर का, तो यहाँ से मैंने कर लिया कलर सिलेक्ट। अब ये जो कलर लिखाई देगा इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ से आप कोई भी कलर सिलेक्ट कर सकते हैं। मैं आपको यहाँ नीला कलर सिलेक्ट करके दिखा देता हूँ। मैंने कर लिया नीला सिलेक्ट। अब दोस्तों आपको इसे ओके पे क्लिक कर देना है। ये सही का जो निशान आ रहा है आपको सिंपल इस पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों आपको यहाँ पे टेक्स्ट लिखना है, जो जिस भी नाम से आप thumbnail बनाना चाहें वो टेक्स्ट लिखेंगे। टेक्स्ट पे आए और दोस्तों प्लस का आइकन है उसको दबाना है। प्लस के आइकन को दबाते ही दोस्तों यहाँ पे न्यू टेक्स्ट का एक बॉक्स खुल जाएगा। दोस्तों ये दबा दिया मैंने। अब दोस्तों यहाँ पे ये जो पेंसिल का आइकन आ रहा है जिस पे लिखा हुआ आ रहा है एडिट, आपको सिंपल इस एडिट को क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ क्लिक करेंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है न्यू टेक्स्ट और मुझे लिखना है YouTube thumbnail कैसे बनाएं। तो दोस्तों मैं यहाँ पे लिखता हूँ, सबसे पहले लिखूँगा YouTube, फिर उसके बाद लिखूँगा thumbnail, फिर लिखूँगा कैसे बनाएं। 3 बार में लिखूँगा इसको। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ पहले YouTube। मैंने यहाँ पे YouTube लिख दिया है। अब मैं इसको कर देता हूँ ओके। जो ओके का आपको आइकन दिखाई देगा, आपको सिंपल इसी ओके पे क्लिक कर देना है। ओके पे क्लिक कर देने के बाद दोस्तों ये कुछ इस तरीके से आएगा। इसको आपको बीच में ले आना है। अब दोस्तों आपको नीचे आना है, यहाँ पे लिखा होगा साइज, तो आप इसका साइज बड़ा कर सकते हैं या छोटा कर सकते हैं। तो मैं इसको करने वाला हूँ बड़ा, तो मैंने यहाँ से इसको बढ़ा दिया। अब ये साइज कुछ इस तरीके से हो जाएगा बड़ा, और आपको सही से इसको बीच में सेट कर लेना है। और दोस्तों जैसे ही आपका सेट हो जाता है उसके बाद आपको यहाँ ये सही का चिन्ह आ रहा होगा, आपको सिंपल इस सही के चिन्ह को दबाना है। उसके बाद ये ऑटोमेटिक वहीं सेट हो जाएगा। तो दोस्तों मैंने दबा दिया, अब ये सेट हो गया। अब दोस्तों आपको कलर लेना है, यहाँ से कलर लिया मैंने। अब दोस्तों यहाँ पे कलर कोई भी आप ले सकते हैं, मैं यहाँ से कोई भी एक कलर ले लेता हूँ और इसको कर देता हूँ ओके।
अब दोस्तों और आगे आना है, यहाँ से आपको फॉन्ट लेना है। अब फॉन्ट के लिए मैं हमेशा यही फॉन्ट लेता हूँ, तो मैं अपना यही फॉन्ट ले लेता हूँ। तो मैंने इसको कर दिया क्लिक। अब दोस्तों ये कुछ इस तरीके से हो गया। अब दोस्तों आपको बैकग्राउंड लेना है तो आप यहाँ से बैकग्राउंड भी ले सकते हैं। इनेबल करेंगे और यहाँ से कोई भी कलर, बैकग्राउंड कलर सेलेक्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों आप अपनी मर्जी के हिसाब से जो भी कलर आपको अच्छा लगे वो सिलेक्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ से ये वाइट कलर ही रखूँगा और मैं इसको कर देता हूँ ओके। अब दोस्तों आपको आना है स्ट्रोक पे। स्ट्रोक पे आने के बाद आपको इसमें एक स्ट्रोक दे देना है बैकग्राउंड में ब्लैक स्ट्रोक। तो मैं इसमें ब्लैक स्ट्रोक ही दूंगा, ब्लैक तरह की दिखने लगेगी, शाइनिंग अच्छी आएगी। तो मैंने यहाँ से कितना भी आप इसको बढ़ा सकते हैं इस तरीके से और यहाँ पे घटा भी सकते हैं। तो मैं इसको हल्का ही रखने वाला हूँ और इसको सेट करके ओके कर देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ से मैंने इसको सेट किया और ओके कर दिया। अब YouTube का काम हमारा हो गया कंप्लीट।
तो दोस्तों यहाँ पे मैंने वीडियो को स्पीड मोड में लगा दिया है। मैं यहाँ से फटाफट से इसको कंप्लीट कर लूँगा। तो दोस्तों प्रोसेस वही है जो मैं आपको पहले बता चुका हूँ, इसलिए मैंने इसे स्पीड मोड में लगा दिया था।
दोस्तों जब आप अपनी thumbnail को कंप्लीट कर लें, पूरा बना लें, उसके बाद फिर से आपको ये ऊपर जो 3 डॉट दिखाई देगी आपको यहीं पर क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिलेगा एक्सपोर्ट इमेज। आपको कुछ नहीं करना है, सिंपल इसी एक्सपोर्ट पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपके सामने एक ऑप्शन आ जाएगा सेव टू गैलरी, या फिर आप यहाँ से शेयर भी कर सकते हैं डायरेक्ट, लेकिन मैं यहाँ से करूँगा सेव टू गैलरी। दोस्तों अगर आप इसको जेपीजी में करना चाहें तो जेपीजी भी कर सकते हैं, अन्यथा आपको यहाँ पे पीएनजी भी मिलता है। आप यहाँ से ज़्यादातर पीएनजी में ही सेव करें। तो यहाँ से पीएनजी सेलेक्ट करने के बाद आपको इसे सेव गैलरी कर देना है। अब ये फ़ोटो आपकी गैलरी में सेव हो जाएगी। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। टेक न्यूज़ सबसे पहले आपके लिए लाता रहता हूँ। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत।